बोलो श्री कृष्ण कन्हैया लाल की, सतगुरु महाराज की, श्री प्राणनाथ प्यारे की। धाक क्यों रहे अपनी ए किया इंड फिर, साथे आए पियूजी इत दुजी बेर, इत दुजी बेर। लीला दो पहले करी दूजे फिर भी दोए, बिना तारतम ए मायने न जाने कोई, न जाने कोई। लीला दो पहले करी। उपस्थित सद्धर्म प्राण धर्म शिरोमणि सज्जनवृंद सुंदर साह जी, अक्षरातीत धाम धनी स्वरूप महामती स्वामी श्री प्राणीनाथ जी की यह दिव्य वाणी तारतम सागर ब्रह्मवाणी को वाणी चर्चा के माध्यम से हम रसस्वादन कर रहे हैं। तो वाणी चर्चा प्रसंग में प्रकाश हिंदी बेहद वाणी का प्रकरण जो इकतीसवीं प्रकरण में है, इस प्रकरण के ऊपर हम चर्चा करते आ रहे हैं। तो इससे अगले दिनों के बैठक में चौपाई नंबर 125 तक के सारांश भाव के ऊपर हम चिंतन कर रहे थे। तो आज का इस पावन बैठक में हम चौपाई नंबर 126 से आगे की कुछ चौपाइयों को चिंतन करेंगे, खुलासा करेंगे, चर्चा करेंगे। तो वेहद वाणी का प्रकरण में महामती स्वामी श्री प्राणीनाथ जी ने बेहद यानी कि जागृत लीला, परब्रह्म परमात्मा स्वरूप जो दिव्य परमधाम में विराजते हैं, तो परमधाम के अंदर परमात्मा स्वरूप श्रीराज जी महाराज अपनी दिव्य आत्माओं के साथ में कैसे कैसे लीला करते हैं और परमात्मा के हुक्म के माध्यम से ही यह सृष्टि की उत्पत्ति किस तरह से हुई। ये सृष्टि के अंदर तीन ब्रह्मांड में ब्रह्म लीला, ब्रज, रास और जागरण लीला के माध्यम से जाहिर हुआ और ये संपूर्ण लीला को बेहद वाणी के शब्द के माध्यम से अथवा तारतम के रस के माध्यम से जाहिर कर रहे हैं।
महामती प्रणीनाथ जी महाराज ने इस तारतम के माध्यम से परमधाम की जागृत लीला को जाहिर करने से पहले संसार में अनेक प्रकार का साधकों ने अनेकों विधि, अनेकों उपाय के द्वारा वो परब्रह्म परमात्मा को जानने के लिए, समझने के लिए और प्राप्त करने के लिए चाहा। परंतु चौदह लोक ब्रह्मांड के धनी जैसे ब्रह्मा, विष्णु, महेश को भी वो परब्रह्म परमात्मा अप्राप्य, अलभ्य, अगम हुआ। जब चौदह लोक ब्रह्मांड के धनी को ही परमात्मा अप्राप्य, अगम हुआ, स्वयं वेद ने भी परमात्मा को नहीं जान सका। तो वेद के आधार पर साधना करने वाले, चिंतन करने वाले, परमात्मा को खोजने वालों को भला कैसे वो परमात्मा का बोध हो, परमात्मा की शुद्धि हो। इसलिए संसार में किसी ने भी यह वेहद वाणी अथवा परमात्मा स्वरूप को जान नहीं सका था। निजानंदाचार्य सतगुरु श्री देवचंद्र जी महाराज एवं महामती प्रणीनाथ जी ने इस तारतम ज्ञान के दिव्य प्रकाश के माध्यम से वो जागृत परमधाम की लीला और उसी जागृत परमधाम से सुरता रूप में आत्मा यहाँ संसार में आकर के जो ब्रज लीला की, रास लीला की, ये बेहद लीला जागृत आत्माओं के द्वारा की हुई लीला, इस लीला को भी प्रणीनाथ जी वाणी के माध्यम से खुलासा कर रहे हैं। तो कल का प्रसंग में हम तारतम के द्वारा ब्रज लीला को किस तरह से चिंतन कराया, रास लीला को किस तरह से चिंतन कराया, इस प्रसंग के ऊपर चिंतन कर रहे थे। तो इसी प्रसंग को निरंतर आगे बढ़ाते हुए महामती प्रणीनाथ जी 126वीं नंबर चौपाई में अब कहते हैं, लीला दो पहले करे, दूजे फेर भी दोए, बिना तारतमा ये मायने न जाने कोई। लीला दो मतलब दो प्रकार की लीला अथवा दो लीला। पहले करी, जो हमने पहली बार संसार में आते समय दो लीला अनुभव किया, तो वो दो लीला क्या है? ब्रज लीला और रास लीला, जिसे काल माया का ब्रह्मांड की लीला और योग माया के ब्रह्मांड की लीला के रूप से हम चिंतन करते हैं। ग्यारह वर्ष बावन दिन पर्यंत गोकुल में ब्रजमंडल में जो लीला हुई, घोर नींद अवस्था में, ये एक लीला है ब्रज लीला।
उसके बाद फिर रास लीला, आधा नींद आधा जागृत अवस्था, स्वप्निक अवस्था में योग माया का ब्रह्मांड में जो रास लीला अनुभव किया, यह दूसरी लीला है जो हम आत्माओं ने ही प्रियतम धाम धनी श्री राज जी महाराज के साथ में किए हैं। और इसी लीला को प्रणीनाथ जी वाणी के माध्यम से खुलासा कर रहे हैं। लीला दो पहले करी, दो लीला जो ब्रज और रास लीला पहले किया, इसको तारतम के माध्यम से यहाँ खुलासा कर रहे हैं। दूजे फेर भी दोए, दूजे फेर मतलब हम परमधाम में जाकर के फिर दूसरी बेर ये संसार में आए, तीसरे ब्रह्मांड जागने का ब्रह्मांड में, तो दूजी फेर का अर्थ है ये तीसरे ब्रह्मांड जागने के ब्रह्मांड में आना। कल का प्रसंग में हम अंतिम बैठक में चर्चा कर रहे थे, हम आत्माएं परमधाम से ये संसार में दो बार आए, तीन ब्रह्मांड का अनुभव किया। पहली बार आते समय ब्रज और रास, और दूसरी बार आते समय ये तीसरे ब्रह्मांड जागने का ब्रह्मांड, तो इसको दूजे फेर करके कहा है। और ये दूजे फेर जागने के ब्रह्मांड में आत्मा आते समय इसमें भी दोए मतलब दो प्रकार की लीला है। तो ये दूजे फेर जागने के ब्रह्मांड में दो प्रकार की लीला क्या क्या है? जागने का ब्रज और जागने का रास, ये दो प्रकार की लीला ये तीसरे ब्रह्मांड जागने के ब्रह्मांड के अंदर भी जाहिर हुई है। जागने का ब्रज मतलब निजानंद आचार्य सतगुरु श्री देवचंद्र जी महाराज जो श्यामा स्वरूपा है, उनकी लीला जागने का ब्रज लीला है, जो नौतनपुरी के धाम में सदगुरु महाराज के द्वारा अथवा श्यामा स्वरूपा द्वारा जाहिर हुआ। और दूसरी लीला है जागनी रास। जागनी रास लीला महामती प्रणीनाथ जी अक्षरातीत धाम धनी स्वरूप के माध्यम से जाहिर हुए। महामती प्रणीनाथ जी ने तारतम ज्ञान रूपी जागनी का बंसी बजाते हुए श्री पांच नौतनपुरी धाम से आगे बढ़ते हुए श्री पांच महामंगलपुरी धाम से होकर के श्री पांच पद्मावतीपुरी धाम पन्ना जी में पहुंचे और वहां पर 11 साल तक प्रणीनाथ जी ने जागनी रास लीला रचाई। तो ये प्रणीनाथ जी का समय जागनी रास का समय है। इस तरह से ये खेल के अंदर तीन ब्रह्मांड के अंदर अलग अलग चार लीला है, ब्रज लीला, रास लीला और फिर दूजे फेर भी दोए, ये दूसरा फेर जागनी के ब्रह्मांड में भी दो लीला, मतलब जागनी का ब्रज लीला और जागनी की रास लीला।
इसी प्रसंग को महामती प्रणीनाथ जी ने कलश ग्रंथ में जागनी का प्रकरण के अंदर आव जाग देखो सुख जागनी, ये सुख सुहागिन जोग, तीन लीला चौथी घर की, इन चारों को यामे भोग। ये चौपाई के माध्यम से यहाँ खेल के अंदर की चार लीला और परमधाम की लीला, इस रहस्य को खुलासा किया। तो ये जागनी के प्रकरण के इस चौपाई में प्रणीनाथ जी ने क्या भाव बताया? आप जागृत होकर के जागनी का सुख को देखिए हे सुहागिन आत्माओं, क्योंकि ये जागनी का सुख सुहागिन आत्माओं के लिए योग्य समय है। ये जागनी के ब्रह्मांड में विशेष करके जागनी रास में तीन लीला और चौथी घर की, तो तीन लीला यहाँ खेल के और चौथी परमधाम की लीला, इन चारों को यानी कि ये चारों लीला को यहाँ में मतलब ये जागनी रास में अनुभव करना है। तो ये तीन लीला कौन सी है? चौथी घर की यानी कि परमधाम की लीला, फिर इन चारों को यहाँ में मतलब कहाँ में, कहाँ पर अनुभव करें, तो इसका खुलासा करते हुए हम चिंतन करते हैं। तीन लीला का अर्थ है ब्रज लीला, रास लीला और जागनी का ब्रज लीला जो सदगुरु के द्वारा हुई। चौथी घर की चौथी लीला परमधाम की लीला है। इन चारों को, ये चारों लीला को यामे भोग, तो यामे का अर्थ है इसमें यहाँ पर, यहाँ पर मतलब महामती प्रणीनाथ जी का समय, जागनी रास का समय में ये चारों लीला को अनुभव करना है। महामती प्रणीनाथ जी ने अपने समय में जागनी रास लीला को प्रारंभ किया और आज ये सुंदर साथ की जो जागने जगाने की लीला हो रही है, ये भी जागनी रास लीला है, ये छठी दिन की लीला है। और जब तक ये खेल चलती रहेगी तब तक ये छठी दिन की लीला जागनी रास लीला जो महामती प्रणीनाथ जी ने प्रारंभ किया, ये लीला चलती रहेगी। तो इसके अंदर हमें ब्रज लीला, रास लीला, जागनी की ब्रज यानी कि सदगुरु के समय की लीला और चौथी परम धाम की लीला को भी अनुभव करना है। इस रहस्य को महामती प्रणीनाथ जी स्वयं वाणी के माध्यम से खुलासा करते हैं। तो इसी भाव को यहाँ पर कहा, दूजे फेर भी दोए, ये दूसरे फेर जागन के ब्रह्मांड में भी जागनी का ब्रज और जागनी का रास दो प्रकार की लीला हुई है। परंतु ये लीला, ये रहस्य, ये भेद को कौन जान सकते हैं? तारतम वाला ही जान सकते हैं। जागृत बुद्धि का विवेचन के माध्यम से ही इस रहस्य को जान सकते हैं। बिना तारतम, बिना जागृत बुद्धि की समझ इस लीला भेद के रहस्य को जान नहीं सकते, समझ नहीं सकते। इसीलिए प्रणीनाथ जी आगे कहते हैं, बिना तारतम ये मायने न जाने कोई। ये पहली ब्रह्मांड के अंदर जो ब्रजलीला और दूसरी ब्रह्मांड की जो रासलीला और तीसरे इंड तीसरे ब्रह्मांड के अंदर भी दो लीला, जागनी का ब्रज और जागनी का रास, ये चारों लीला के रहस्य को बिना तारतम ये मायने, तारतम के बिना इसके रहस्य को, इसके गहराई को न जाने कोई, कोई भी जान नहीं सकते, समझ नहीं सकते। तो तारतम के द्वारा ही ये संपूर्ण लीला को खुलासा कर रहे हैं। एक में उपजा तारतम, दूजे मिने उजास, सब विध जाहिर होए सी जागनी प्रकाश। जागनी के ब्रह्मांड में जो दो लीला हुई, जागनी का ब्रज और जागनी का रास, यानी कि सदगुरु की लीला और प्राणीनाथ जी की लीला, तो ये दोनों लीला में क्या-क्या लीला हुई, इसको खुलासा करते हुए 127वीं नंबर चौपाई में अब प्राणीनाथ जी कहते हैं, दो लीला में से एक में उपज्या तारतम। एक लीला यानी कि जागनी का ब्रज लीला, निजानंद आचार्य सतगुरु श्री देवचंद्र जी महाराज की लीला, इस समय में उपज्या तारतम, तारतम बीज का उदय हुआ। सदगुरु देवचंद्र जी महाराज ने 40 वर्ष तक साधना करके, खोज करके तारतम बीज को प्रकट किया, तो तारतम रूपी सूर्य का उदय हुआ। ये एक लीला सदगुरु की लीला है, जागनी की ब्रज लीला है। फिर आगे दूजे मिने उजास, दूजे मतलब दूसरे स्वरूप, दूसरी लीला जागनी रास लीला के अंतर्गत महामती प्राणीनाथ जी के समय में उजास यानी कि ये तारतम का प्रकाश प्रकाशित हो रहा है। सदगुरु के जमाना में तारतम रूपी सूर्य का उदय हुआ, इसलिए सदगुरु की जमाना को उगता हुआ सूरज कहते हैं। और महामती प्रणीनाथ जी के जमाना में ये तारतम का प्रकाश पूरी तरह से प्रकाशित हो रहा है। तो महामती प्रणीनाथ जी का समय मध्य दिन का समय है, क्योंकि जिस तरह से मध्य दिन के समय में पूर्ण प्रकाश, सूर्य का प्रकाश पूरी तरह से धरती को प्रकाशित करता है और उसमें ताप भी अधिक मात्रा में होता है, इसी तरह से महामती प्रणीनाथ जी के समय में ये तारतम का प्रकाश बहुत जोर शोर से विस्तार हो रहा है। अठारह हजार सात सौ अंठावन चौपाई वाणी के रूप में महामती प्रणीनाथ जी के द्वारा ये तारतम के माध्यम से तारतम का प्रकाश प्रकाशित हो रहा है।
और इसको उजास शब्द प्रयोग किया, प्रकाश शब्द प्रयोग किया, तो ये तारतम का प्रकाश सारे संसार के अज्ञान अंधकार को मिटा करके सबको परमात्मा स्वरूप का परम धाम का शुद्धि दिलाने वाला ज्ञान है यह। तो ऐसी ज्ञान, ऐसे तारतम ये सदगुरु महाराज के समय में उदय हुआ और महामती प्रणीनाथ जी का समय में विस्तार हुआ। सूर्य जो प्रातःकालीन समय का उगता हुआ सूरज और मध्य दिन का सूरज दो नहीं है, परंतु उसमें ताप जो है, ताप में कुछ अंतर है। इसी तरह से महामती प्रणीनाथ जी का समय का ज्ञान और सदगुरु महाराज के समय का ज्ञान अलग-अलग नहीं है, एक ही तारतम है, परंतु सदगुरु महाराज के जमाना में उगता हुआ सूरज की तरह तारतम का कुछ प्रकाश उदय हुआ है। इसीलिए सदगुरु महाराज ने अपने समय में प्रेम की आवेश के माध्यम से जागनी की है और महामती प्रणीनाथ जी के समय में मध्य दिन की सूरज की तरह ये तारतम को पूरी तरह से प्रकाशित कर रहे हैं। इस तरह से ये वाणी का प्रकाश जागनी रास में महामती प्रणीनाथ जी स्वरूप के द्वारा हो रही है। तो महामती प्रणीनाथ जी इस भेद को, इस रहस्य को यहाँ पर खुलासा करके बता रहे हैं। सब विधा जाहिरा होए से जागनी प्रकाश। अब ये जागनी रास का प्रकाश में महामती प्रणीनाथ जी के द्वारा ये तारतम का प्रकाश हर प्रकार से चौदलोक ब्रह्मांड में ही जाहिर होगा। इस तरह से प्रणीनाथ जी ने अपना भाव को व्यक्त किया और अब धीरे धीरे ये तारतम का प्रकाश प्रकाशित हो रहा है। प्रणीनाथ जी ने कहा न, पीछे सुख होसी सवन्न पसरसी चौदे भवन। ये तारतम का प्रकाश तो चौदलोक ब्रह्मांड में ही फैलेगा, चौदलोक ब्रह्मांड को ही प्रकाशित करने वाला ऐसा दिव्य ज्ञान है। तो ये जागनी के प्रकाश में तारतम का प्रकाश प्रकाशित हो रहा है। अब ये जागनी रास के अंदर तारतम के प्रकाश के द्वारा सबके हृदय को प्रकाशित किया। तो अब महामती प्रणीनाथ जी फिर अगले चौपाई में तारतम की प्रकाश का महत्व को बताते हुए और सारगर्भित भाव कहते हैं। वैसे तो प्रणीनाथ जी की वाणी में एक एक चौपाई अधिक अधिक महत्वपूर्ण है, सारगर्भित है। एक एक शब्द शब्द मंत्र समान है, सागरमय भाव उसके अंदर छुपा हुआ है।
होते हुए भी उसमें भी कई चौपाई और इतनी अधिक विशेष है। ऐसे ही एक विशेष चौपाई महामती प्रणीनाथ जी अब यहाँ जाहिर करते हैं। तारतम का प्रकाश जब धरती में उदय हुआ, ये तारतम के प्रकाश ने क्या किया? तारतम जोत उद्योत है, तिन थे कहा होए, एक सुपना दुजा वतन जीव देखे दोए। ये जागनी का ब्रह्मांड में सदगुरु महाराज के जमाना में तारतम का सूर्य उदय हुआ। महामती प्रणीनाथ जी के समय में तारतम का सूर्य प्रकाशित हो रहा है, विस्तारित हो रहा है। ये तारतम ज्ञान रूपी सूर्य उदय होने के बाद क्या होता है? स्वयं प्रणीनाथ जी ने इसका प्रश्न भी रखा और इसका जवाब भी दिया है। तो कहते हैं, तारतम ज्योत उद्योत है, तिन थे कहाँ होए। तारतम का ज्योति उदय हुआ तो तिन थे, मतलब इस तारतम के ज्योति के द्वारा क्या होता है? अब आगे स्वयं प्रणीनाथ से इसका जवाब बताते हैं, एक सुपन दुजा वतन जीव देखे दोए, ऐसा कर देता है तारतम का प्रकाश। कहने का अर्थ, एक सुपना मतलब एक स्वप्निक संसार के विषय में, और दुजा वतन मतलब दूसरा परमधाम जागृत परलोक के विषय में हर प्रकार से प्रकाशित करके जीव देखे दोए मतलब जीव आत्मा तारतम ज्ञान के प्रकाश के माध्यम से स्वप्निक संसार के विषय में भी पूरी शुद्धि लेगी और जागृत परमधाम के विषय में भी पूरी शुद्धि लेगी। ये तारतम का प्रकाश का फायदा है अथवा ये तारतम का बल है। हम विचार करें, जब हम परमधाम में थे तो परमधाम में होते समय हमें संसार के विषय में कुछ भी शुद्धि नहीं थी। संसार के विषय में कुछ शुद्धि न होने के कारण ये असत क्या है, जड़ क्या है, भूलन क्या है, जन्म क्या है, मृत्यु क्या है, दुख क्या है, इस विषय में हमें कोई शुद्धि न होने के कारण परमधाम के अंदर ही श्री राज्य के प्रेम में मदमस्त होकर के परमधाम में हमारी जो इशक और श्री राज्य के पातशाही, ये भी हमने जान नहीं सका। इसलिए तो प्रणीनाथ जी ने परमधाम के अंदर हमारी स्थिति के विषय में वाणी के द्वारा ही खुलासा किया है ना। रूहें बेनियाज थी बीच बक्का बारह हजार, जाने न आप अरस की साहिबियां अपार। हम आत्माएं बेशुद्धि अवस्था में थे, जाने न आप अरस की अपनी जो परमधाम की अपनी इशक का जो बल क्या है और श्री राज्य की पातशाही क्या है, ये चीज हमने जान नहीं सका, समझ नहीं सका। तो परमधाम में होते समय संसार की तो कल्पना ही शुद्धि नहीं है, परमधाम के विषय में भी अच्छी तरह से हमें जानकारी नहीं है। श्री राज्य के हुक्म के द्वारा जब यह सृष्टि की उत्पत्ति हुई, और राज्य ने ही हुक्म करके हम आत्माओं को ये संसार में संसार जगनाटक खेल देखने के लिए भेजा। संसार में आने के बाद हमारी स्थिति कैसी हुई? संसार में आकर के हमने परमधाम के संबंध को भुलाया, अपने आप को भूल बैठे। ऐसे स्थिति में हमें फिर परमधाम के विषय में कुछ ख्याल नहीं रहा, संसार में ही मदमस्त होकर के बैठे रहे। ब्रजमंडल में, रासमंडल में हमने श्री राज्य के साथ में, धामधनी के साथ में आनंदमय लीला तो की, परंतु तारतम न होने के कारण परमधाम का शुद्धि नहीं रहा, संबंध का ज्ञान हमें नहीं हुआ। इसीलिए परमधाम में होते समय परमधाम में ही सीमित, संसार में होते समय संसार में ही सीमित, परंतु जागने के ब्रह्मांड में आकर के तारतम रूपी सूर्य जब उदय हुआ, ये तारतम रूपी सूर्य उदय होने के बाद अब क्या हुआ विचार करिए। महामती प्रणीनाथ जी स्वयं कहते हैं, ये तारतम रूपी सूर्य का उदय जागनी के रास में होने के बाद तो एक सुपना, ये स्वप्निक संसार के विषय में भी और दुजा वतन जागृत परमधाम के विषय में भी जीव देखे रे दोए दोए यानी कि स्वप्निक संसार और जागृत परमधाम दोनों को आत्मा अच्छी तरह से जान रही है, समझ रही है। ये सृष्टि की उत्पत्ति किस तरह से हुई, ये सृष्टि के नाश होने पर जागृत परमधाम कैसा है, हमारा संबंध परमधाम में परमात्मा के साथ में क्या कुछ है, ये सारा का सारा भेद तारतम रूपी सूर्य तारतम ज्ञान का प्रकाश के माध्यम से संपूर्ण जीवात्मा को अवगत कराया। यही तो तारतम का प्रकाश है, यही तो तारतम का बल है। तो तारतम की प्रकाश की महिमा को महामती प्रणीनाथ जी इस तरह से समझा रहे हैं। फिर तारतम के द्वारा परमधाम का दर्शन किस तरह से कराया, ये संपूर्ण लीला की जानकारी किस तरह से दी। वतन देखत जाहिर दूजी दोए लीला जो करी, ये सब याद आवही इत दोए दूसरी। तारतम के प्रकाश के द्वारा वतन देखत जाहिर, यहाँ संसार में बैठे बैठे प्रत्यक्ष रूप में जाहिर में परमधाम का साक्षात्कार होता है तारतम के द्वारा चिंतन करने से। और दूजी दोए लीला जो करी, दूजी दोए लीला मतलब इससे पहले ब्रज लीला और रास लीला जो हम आत्माओं ने ही की, ये ब्रज लीला और रास लीला को भी तारतम ने खुलासा करके समझाया, प्रकाशित किया।
ये सब याद आवही, ये सब मतलब परमधाम की लीला और यहाँ खेल के बीच में ब्रज लीला, रास लीला, ये सबको याद दिला रहे हैं, शुद्धि दिला रहे हैं। फिर आगे कहते हैं इत दोए दूसरी, ये दूसरी फेरा जागनी के ब्रह्मांड में भी दोए मतलब दो लीला, जागनी की ब्रज और जागनी की रास लीला हुई, इसको भी तारतम खुलासा कर रहे हैं। याद आवे सारे सुख और जीव नैनो भी देखे, तारतम सब सुख देव ही विद विद अलेखे। तारतम की प्रकाश की महिमा को और गहराई से प्रकाश करते हुए प्रणीनाथ जी कहते हैं, याद आवे सारी सुख, ये तारतम के माध्यम से संपूर्ण सुख को याद दिला रहे हैं, चाहे परमधाम की सुख हो, चाहे ब्रज की सुख हो, चाहे रास की सुख हो, चाहे जागनी का ब्रज का सुख हो, ये संपूर्ण सुख को याद दिला रहे हैं। और जीव नयन भी देखे, जीवात्मा को अपने प्रत्यक्ष अंतर आत्मा को खोल करके नयन से, आंख से दिखा करके अनुभव करा रहे हैं। और यहाँ जागनी के रास में भी अनुभव कराया। जब खेल खत्म होने के बाद अष्टविस्ता में अखंड सुख में पहुंचा करके वहां पर भी जीव को प्रत्यक्ष रूप में अनुभव कराएंगे। और परमधाम की जो सुरता है उनको तो परमधाम में जाने के बाद और कई गुना अधिक सुख आनंद का अनुभव होगी ही। ये संपूर्ण तारतम का बल है, तारतम की प्रकाश की महिमा है। तो याद आवे सारी सुख और जीव नयन भी देखे, तारतम सब सुख देव ही। तारतम इस तरह से संपूर्ण सुख का अनुभव कराएंगे। विद विद अलेखे, प्रकार प्रकार के सुख, जो अलेखे सुख है, अपरंपार सुख है, जिसका कोई हिसाब नहीं है, जिसको कोई लिखनी में शब्द में वर्णन नहीं कर सकते हैं। या लीला की बातें इत जुआ कही न जाए, सुख दो इत लीजिए मनोरथ पुराए। या लीला की बातें, यानी कि ये तारतम के द्वारा जो लीला परमधाम की लीला और संसार की लीला अथवा संसार के अंदर ब्रजरास जागन की लीला, इसको शब्द में जुआन से कहा नहीं जा सकता है। जुआ कही न जाए, शब्द में वर्णन नहीं कर सकते हैं। सुख दो इत लीजिए, जागनी के ब्रह्मांड के सुख, जागनी का ब्रज और जागनी की रास का सुख, अथवा समग्र में एक सुपना संसार का सुख और परमधाम दुजा वतन परमधाम का सुख, दोनों सुख को यहाँ खेल के बीच में तारतम के द्वारा अनुभव करा रहे हैं। मनोरथ पुराए, संपूर्ण मनोकामनाएं आत्मा की पूरी करा करके।
या लीला को जो बल बचन सब कहसी, बचन मायने देख के सब सुख लेसी। या लीला को, यानी कि ये तारतम की लीला, परमधाम ब्रजरास जागनी लीला की जो सुख है, इसका बल, इसके महत्व है। वचन सब कहसी, ये तारतम का वचन, तारतम वाणी इसको संपूर्ण प्रकार से प्रकाशित करके कह रहे हैं। वचन मायने दे के ये संपूर्ण वचनों को, ये संपूर्ण लीलाओं को जो शास्त्र के अंदर सांकेतिक रूप में लिखा था, जिसको पूरी तरह से खुलासा करके नहीं समझा सका था, तारतम के वचन के माध्यम से इसकी मायने, इनकी गूढ़ रहस्यों को भी खुलासा करके सब सुख लेसी, संपूर्ण आत्मा ये सब सुख को अपने अंतर हृदय में लेंगे, अनुभव करेंगे। तो ऐसे तारतम के माध्यम से जागनी रास में संपूर्ण सुख को अनुभव करने के लिए धाम धनी ने हम आत्माओं को ये संसार के बीच में भारत खंड में ला करके ये अट्ठाईसवें कलयुग के समय में धाम धनी स्वयं सदगुरु स्वरूप में तारतम ज्ञान लेकर के पधारे और हमें ये सुख का अनुभव करा रहे हैं। तो ये भारत खंड, ये कलयुग, ये सदगुरु का ज्ञान, सब एक एक पदार्थ, एक एक तत्व धन्य धन्य है। तो प्रणीनाथ जी आगे कहते हैं, धन्य धन्य ब्रह्मांड ये हुआ, धन्य धन्य भारत खंड, धन्य धन्य जुग सो कलियुग, जहां लीला प्रचंड। ऐसी जागृत लीला परमधाम की लीला ये संसार के बीच में ब्रजरास और जागनी लीला के माध्यम से जाहिर हुई। उसमें भी विशेष करके ये जागनी के ब्रह्मांड में तारतम के माध्यम से संपूर्ण लीला की सुख अनुभव करा रहे हैं। तो जिस ब्रह्मांड में ब्रह्मात्माएं स्वयं आए और जिस ब्रह्मांड में ब्रह्मात्माओं को जागृत कराने के लिए स्वयं धाम धनी स्वरूप सदगुरु स्वरूप में प्रणीनाथ जी स्वरूप में ये ब्रह्मांड ये संसार के बीच में ही पधारे, तो देखिए ये ब्रह्मांड की कितनी बड़ी भाग है। इसीलिए यहाँ कहते हैं धन्य धन्य ब्रह्मांड ये हुआ, ये संपूर्ण ब्रह्मांड ही धन्य धन्य हुआ। अक्षर की कल्पना में ऐसे अनंत ब्रह्मांड पल भर में कितने बने कितने मिटे, परंतु उसमें से एक ही एक ये ब्रह्मांड ऐसा धन्य धन्य हुआ जहां पर ब्रह्म लीला हुई। तो इसीलिए ये ब्रह्मांड को भी धन्य धन्य बता रहे हैं, धन्य धन्य भरत खंड। ये ब्रह्मांड के अंदर भी सबसे अधिकाधिक महत्वपूर्ण स्थान कहाँ है?
चौदलोक ब्रह्मांड में सबसे उत्तम स्थान है ये मृत्यु लोक का भी भारत खंड। त्रैलोक में उत्तम खंड भरत को, त्रिलोक में सबसे उत्तम भारत खंड है। इसीलिए प्रणिनाथ जी ने ये भारत खंड को भी धन्य धन्य करके भारत खंड की महिमा गाया है। और ये भारत खंड के अंदर भी सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग में से सबसे अधिक महत्वपूर्ण कौन सी युग है? कलयुग है। धन्य धन्य जुग सो कलियुग, कलयुग का समय धन्य है। उसमें भी ये 28वीं कली जहां स्वयं अक्षरातीत धाम धनी स्वरूप तारतम लेकर के पधारे और संपूर्ण जगत को अखंड मोक्ष का द्वार यही 28वीं कलयुग का समय में धाम धनी प्रियतम परमात्मा ने खोल दिया, सबको आनंद का द्वार खोल दिया। इसीलिए धन्य धन्य जुग सो कलियुग, जहां लीला प्रचंड, जहां पर ये तारतम्य लीला ब्रह्मात्माओं की लीला अक्षरातीत की प्रचंड ये तेजस्वी प्रकाशवान महत्वपूर्ण लीला जाहिर हुई। धन धन पुरी नौतन जहां लीला उदय हुई, केताक साथ आइया दूजिए सब कोई। ये भारत खंड के अंदर भी और अधिक महत्वपूर्ण स्थान नौतनपुरी की भूमि है। तो प्रणिनाथ जी कहते हैं धन धन पुरी नौतन, नौतनपुरी की भूमि धन धन है, जहां लीला उदय हुई, जहां ये तारतम्य लीला जागन लीला उदय हुआ, क्योंकि सदगुरु महाराज के द्वारा नौतनपुरी की भूमि में ये तारतम का बीज उदय हुआ, जागन लीला प्रारंभ हुई, इसलिए ये नौतनपुरी की भूमि और महत्वपूर्ण है। सदगुरु महाराज के जमाने में कुछ ब्रह्म सृष्टियों की जागनी उसी नौतनपुरी की भूमि में ही हुई है, इसीलिए कहते हैं केताक साथ आइया। जागनी की ब्रज लीला सदगुरु महाराज के समय में उस नौतनपुरी की भूमि में केता का मतलब कितने सुंदर सात सखियां आए और जागृत हुए। सदगुरु महाराज ने तारतम के माध्यम से 34 साल तक जागनी का प्रकाश प्रकाशित किया। परमधाम की 12,000 आत्माओं में से 313 ब्रह्म वासनाएं सदगुरु महाराज के जमाना में आकर के सदगुरु के द्वारा ज्ञान और तारतम मंत्र प्राप्त करके जिनकी आत्मा जागृत हुई, इसीलिए प्रणिनाथ जी यहाँ कहते हैं केताक साथ आइया, कितने सुंदर साथ, कितने आत्मा सदगुरु महाराज के जमाना में आकर के जिन आत्माओं की जागनी हुई। दूजिए सब कोए, अब दूजिए मतलब दूसरे स्वरूप।
महामती प्रणीनाथ जी महाराज का समय, जागनी रास लीला के समय में तो सब कोई मतलब सब कोई आत्मा, ब्रह्म सृष्टि, ईश्वरी सृष्टि और जीव सृष्टि, ये सब कोई आकर के मिलना है और सब किसी की जागनी होनी है। क्योंकि महामती प्रणीनाथ जी ने कहा, ब्रह्म सृष्टि और दुनिया देव जगाए। ब्रह्म सृष्टि को भी जगाना होगा और जीव सृष्टि यानी कि दुनिया को भी जगाना होगा। इसीलिए महामती प्रणीनाथ जी ने अपनी वाणी में संपूर्ण दुनिया वालों को संबोधन करते हुए तारतम के द्वारा हृदय प्रकाशित करने की बात की है। सुनियो दुनिया आखिरी, भाग बड़ी है तुम, जो कबो कानो ना सुने सो आए करो दीदार खसम्मा। सुनियो दुनिया आखिरी, आखिरी दुनिया करके संपूर्ण दुनिया को ही प्रणीनाथ जी ने संबोधन किया। इसीलिए जागनी का ब्रजलीला सदगुरु के समय में कुछ आत्मा परमधाम की आत्मा आकर के जागृत हुए, परंतु महामती प्रणीनाथ जी के समय में तो संपूर्ण आत्मा को जगाना है। इसीलिए दूजिए सब कोई दूसरे स्वरूप दूसरी लीला जागनी रास में सब कोई ब्रह्म सृष्टि, ईश्वर सृष्टि, जीव सृष्टि को जगाना है। धन धन धनी साथ सो धन धन तारतम। इसलिए धन धन धनी साथ सो, धन धन है धाम धनी जो हम आत्माओं को जगाने के लिए संसार में पधारे। साथ सो मतलब सुंदर साथ के साथ में हम आत्माओं को खेल दिखाने के लिए धाम धनी स्वरूप हम आत्माओं से भी पहले ही यह संसार में पधारे। इसलिए हम साथ, हम आत्मा भी धन्य धन्य हुए। ये संसार में जागने रास का सुख अनुभव करके परमधाम का प्रेम और अधिक मात्रा से समझने का सौभाग्य हमें मिले। और धाम धनी स्वरूप भी धन्य धन्य है जो हम आत्माओं को जगाने के लिए खेल के बीच में पधारे। और धन्य धन्य तारतम्य, सबसे अधिक महत्वपूर्ण तो ये तो तारतम्य है। क्यों तारतम्य सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? क्योंकि धाम धनी के साथ में हम आत्माएं तो ये भारत खंड के अंदर ही 28वीं द्वापर का समय में ब्रजमंडल में भी तो आए ना। और धाम धनी के साथ में ही योग माया का ब्रह्मांड में जाकर के हमने रस रास लीला की आनंद अनुभव भी तो किया ना। वहां पर हम साथ भी थे और धाम धनी भी थे। और जागनी के ब्रह्मांड में हम आत्माएं फिर से खेल देखने के लिए आए तो धनी स्वयं भी हमें जागृत कराने के लिए खेल के बीच में पधारे। तो हम लोग ब्रज में भी आए, रास में भी आए और जागने के ब्रह्मांड में भी आए।
तो इन तीनों लीला में से देखें तो ब्रज लीला ये कालमाया का ब्रह्मांड ये भारत खंड के अंदर हुई है। रास लीला तो बेहद भूमि केवल धाम में योगमाया का ब्रह्मांड के अंदर हुई है, वो अलग से एरिया है। परंतु ये तीसरे ब्रह्मांड जागनी की ब्रह्मांड में जागनी लीला, जो जागनी का ब्रज और जागनी का रास, ये दोनों लीला ये भारत खंड के अंदर ही हुई है। परंतु यहाँ तारतम की अधिक महत्व क्यों है? हम आत्माएं भारत खंड में ही धाम धनी के साथ में ब्रजमंडल में आए तो हमें उस समय में परमधाम की शुद्धि, धाम धनी का पहचान, अपने आप का पहचान क्यों नहीं हुआ? क्योंकि उस समय में तारतम नहीं था। जागनी के ब्रह्मांड में तारतम आने के कारण तारतम के प्रकाश के द्वारा हमें धाम धनी के साथ में हमारा संबंध क्या है, श्रीराज्य के साथ में हमारा संबंध क्या है, और हमारा मूल घर, मूल वतन परमधाम कहाँ है, कैसे हैं, ये संसार में हम किस तरह से क्यों आए और ये संसार से लौट करके हमें परमधाम में किस तरह से जाना है, ये संपूर्ण बातों की खुलासा करने वाले एक शक्ति, ये तत्व क्या है, ये तारतम है। इसलिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण तो ये तारतम तत्व है। इसीलिए यहाँ प्रणिनाथ जी कहते हैं धन्य धन्य तारतम। ये तारतम के प्रकाश के माध्यम से तो पहले ही चौपाई में प्रणिनाथ जी ने कहा न, तारतम का ज्योत उद्योत होने के बाद यहाँ संसार में बैठे बैठे संसार और परमधाम दोनों के विषय में हम अच्छी तरह से जान सकते हैं, समझ सकते हैं। ये तारतम का बल, तारतम के महत्व तो साधारण दिल दिमाग कोई समझ नहीं सकते हैं। इसलिए तो प्रणिनाथ जी ने कहा तारतम को बल कोई न जाने, एक जाने मूल स्वरूप, मूल स्वरूप की चित्त की बातें तारतम में कई रूप। ये तारतम का बल, तारतम का प्रकाश, तारतम की महिमा को हर कोई जान नहीं सकते, समझ नहीं सकते हैं। ये तो मूल स्वरूप अक्षरातीत धाम धनी ही इसका बल जान सकते हैं, समझ सकते हैं, क्योंकि ये तारतम मूल स्वरूप की चित्त की बात को भी प्रकट करके समझाने वाला है। ऐसे तारतम का प्रकाश भी धन्य धन्य है। पूर्ण प्रकाश ल्याए के सुख दिए हम। धाम धनी ने ये तारतम का पूर्ण प्रकाश, अक्षरातीत की पूर्ण आवेश को खेल के बीच में प्रकट करा करके सुख दिए हम। हम आत्माओं को अनेक प्रकार का सुख का अनुभव करा रहे हैं।
तारतम रस बेहद का सब जाहिर किया, बहुत विधि सुख साथ को खेल देखते दिया। ये तारतम का रस, बेहद का रस, ये तारतम वाणी बेहद यानी कि जागृत ज्ञान है। तो ये जागृत ज्ञान परमधाम का ज्ञान ये तारतम के रस के माध्यम से जाहिर हुआ, जिसको यहाँ खेल के बीच में हर प्रकार से जाहिर किया, तो सब जाहिर किया धामधनी ने सब ये तारतम के माध्यम से जाहिर किया। बहुत विधि सुख साथ को खेल देखते दिया। ये खेल देखते देखते संसार के बीच में, खेल के बीच में ही तारतम के माध्यम से धामधनी ने हम आत्माओं को अनेक प्रकार का सुख दिया। जैसे कि हमने पहले जिस चौपाई को यहाँ पर प्रस्तुत किया, तीन लीला चौथी घर की इन चारों को या में भोग। तो ये संपूर्ण लीला धामधनी ने तारतम के माध्यम से हमें यहाँ पर अनुभव कराया। तो बहुत विधि सुख साथ को खेल देखते दिया। इसलिए अब आगे कहते हैं, तारतम रस वाणी कर पिलाइए जाको, जेहर चढ़िया होए जिमिका सुख होवे ताको। तारतम की महिमा को देखिए, हर एक चौपाई के माध्यम से प्रणीनाथ जी ये तारतम के प्रकाश, तारतम वाणी, तारतम के रस की महिमा को समझा रहे हैं। तारतम रस वाणी कर पिलाइए जाको। ये तारतम का रस को वाणी के माध्यम से, शब्द के माध्यम से, जो अपने श्रवण के माध्यम से पान करके अंतर हृदय को सिंचन करेंगे, ये तारतम का रस वाणी के द्वारा जब अंतर हृदय में प्रवेश होगा और अंग अंग में सिंचन होगा ना, ये तारतम का रस तो हृदय अंतस्करण के अंदर चढ़ा हुआ ये मायावी जहर को उतार करके अखंड सुख का अनुभव कराने वाला है। जहर चढ़िया होए जिमिका, ये संसार का मायावी विषय का जहर बेस, ये अगर हृदय अंतस्करण में चढ़ा भी हो, तारतम का रस वाणी के माध्यम से अगर पान करे, हृदयंगम करे, तो ये संसार का जहर, मायावी जहर को उतार करके सुख होवे ताको, उसको सुख मिलेगा, वो अखंड सुख का अनुभव करने लगेंगे। ऐसे मायावी जहर को उतारने वाला ये तारतम का रस है। महामती प्राणीनाथ जी ने किरंतन ग्रंथ में विरह वाणी के प्रकरण के अंदर कहा है ना, जहर चढ़ियो हाथ पांव झटकतियो, सर्व अंग साले कोई सके न उतार, सामरथ सुख थाए साथणे तत्क्षिण, गुणवंता गारड़ी जहर तेहणे तेणी विध झार।
ये संसार में आत्माओं के अंदर हृदय अंतस्करण में ये मायावी जहर चढ़ा हुआ है। जहर चढ़ियो, मायावी जहर चढ़ने से आत्मा की स्थिति कैसी हुई है? हाथ पांव झटकती हो, हाथ पांव झटक रहा है, आत्मा तड़प रही है, बिलख रही है। सर्व अंग साले कोई सके न उतार, संपूर्ण एक एक अंग अंग में मायावी जहर का असर चढ़ा हुआ है। कोई भी इसको अलग नहीं कर पा रहे हैं, निकाल नहीं पा रहे हैं, मायावी जहर को उतार नहीं कर पा रहे हैं। तो धाम धनी को पुकार करते हुए कहते हैं, प्रियतम धाम धनी, जिस तरह से शरीर में चढ़ा हुआ जहर को एक गुणवंता गारड़ी यानी कि गुणवान वैद्य शरीर में चढ़ा हुआ जहर को उतारते हैं, जहर उतरते ही उसके अंग अंग में शीतलता संचार होती है। इसी तरह से आप गुणवान धनी, सामर्थ्यवान धनी, कृपावान धनी हो, आप आत्माओं के हृदय अंतस्करण में चढ़ा हुआ मायावी जहर को उतार सकते हो। इसलिए कृपा करके जिस तरह से शरीर में चढ़ा हुआ जहर को एक गुणवान वैद्य जिसको गारड़ी कहते हैं वो उतार करके उस जहर चढ़ा हुआ व्यक्ति को सुख शीतल प्रदान करते हैं, इसी तरह से आप कृपा करके हम आत्माओं के हृदय अंतस्करण में चढ़ा हुआ मायावी जहर को उतार करके हमें सुख शीतल सिंचन करिए और आनंद के साथ में रखिए। धाम धनी को आत्मा इस तरह से पुकार करते हैं। ये विरह भाव में महामती प्राणीनाथ जी ने ये भाव को दर्शाया। जब आत्मा इस तरह से मायावी जहर चढ़ने के कारण तड़प रही है, बिलख रही है, ऐसी स्थिति में ये धाम धनी की अखंड वाणी, तारतम वाणी का रस वाणी के माध्यम से जब पान करके हृदय अंतस्करण को सिंचन करेंगे, ये तारतम का रस हृदय अंतस्करण के अंदर प्रवेश होते ही मायावी जहर उतर करके हृदय अंतस्करण में सुख शीतल का संचार होगा, अखंड सुख का अनुभव होगा। इसीलिए यहाँ कहते हैं जहर चढ़िया होए जिमिका, यदि कदाच संसार का मायावी जहर चढ़ा भी हो, सुख होए ताको, वो जहर को उतार करके ये तारतम वाणी सबके हृदय अंतस्करण को सुख और शीतल सिंचन करने वाला है। इसीलिए हमें निरंतर ये वाणी रूपी शब्द का रस पान करना होगा, तारतम का रस का पान करना होगा। ये वाणी का रस पान करने से ये मायावी जहर जो है ना, ये मायावी जहर अपने आप उतर जाता है और हृदय में अखंड सुख अनुभव होने लगता है। उसके लिए तो धामधनी ने ये तारतम वाणी को हमारे समक्ष में प्रकट करके जाहिर किया है।
जो जीवा नींद छोड़े नहीं, पिलाइए वाणी, ल्याए पियो वतन थे, वल माया जानी। धाम धनी ने ये तारतम वाणी को खेल के बीच में क्यों प्रकट किया, क्यों ज़ाहिर किया? जो जीव नींद छोड़े नहीं, जो जीव, जो आत्मा संसार में आकर के ये अज्ञान रूपी नींद में ही सो रही है, अज्ञान रूपी नींद को परित्याग करना नहीं चाहती है, तो ऐसी आत्मा को पिलाई ये वाणी, ये तारतम रस को वाणी बना करके शब्द के माध्यम से, वाणी के माध्यम से पिलाएँ। इसके लिए धामधनी ने ये तारतम का रस प्रकट किया है। ल्याए पियो वतन थे, पियो परमात्मा स्वरूप धामधनी ने वतन परम धाम से ये तारतम वाणी, तारतम का रस प्रकट किया। क्यों? बल माया जानी। माया कितनी बलशाली है ये जान करके, समझ करके इस मायावी जहर का रंग उतारने के लिए तो ये तारतम के रस के अलावा कोई भी तत्व, कोई भी वस्तु के द्वारा इसको उतार नहीं सकते हैं। माया के बल को जान करके, समझ करके धाम धनी ने ये तारतम का रस परम धाम से खेल के बीच में ज़ाहिर किया। जहर उतारने साथ को ल्याए तारतम। सुंदर साथ के हृदय अंतस्करण में चढ़ा हुआ जहर को उतारने के लिए धाम धनी ने खेल के बीच में ये तारतम लेकर के आए। बेहद का रस श्रवणे पिलावे हम। बेहद का रस, ये तारतम वाणी रूपी रस को श्रावणे मतलब ये कान के माध्यम से, वाणी के द्वारा, शब्द के द्वारा पिलावे हम। हम पिला रहे हैं, धाम धनी हमें पिला रहे हैं और इसको हम पान कर रहे हैं। ये रस श्रवणों जाके झरे, ये तारतम रूपी रस वाणी के माध्यम से जिसके कान में पड़ता है और जिसके अंग अंतस्करण में हृदय के अंदर सिंचन होता है, ताए कहा करे जहर, उसको तो ये संसार का मायावी जहर क्या असर कर सकता है, कुछ असर नहीं कर सकता है ना। सुपन ना होवे जागते, जिस तरह से जागृत होने के बाद उसके पास में सपना नहीं रहता है, इसी तरह से ये तारतम रूपी अमृत का सिंचन हृदय अंतस्करण में होने के बाद वहाँ जहर का कोई स्थान ही नहीं रहता है। तो जागृत के साथ में ये सपना नहीं रहता है, दीन के साथ में अंधेरा जिस तरह से नहीं रहता है, इसी तरह से जिस हृदय में तारतम का रस का सिंचन हुआ हो, उसके हृदय में मायावी जहर का कोई स्थान ही नहीं रहता है। देखिता वेरा, देखते देखते तत्क्षण, उसी क्षण, यानी कि जिस क्षण में तारतम्य रूपी रस हृदय अंतस्करण में सिंचन हुआ, उसी क्षण में ये मायावी जहर अलग हो जाता है।
सुपन होवे नींद थे, कई इंडा अलेखे, जिन खीन आंख खोलिए तब कछु ना देखे। जब हम नींद में सो जाते हैं ना, नींद में सोते समय वो नींद के अंदर सपना में अनेकों ब्रह्मांड का रूप हम देखते हैं। सुपन होवे नींद थे, नींद के अंदर सपना का ब्रह्मांड खड़ा हो जाता है, कई इंड अलेखे अपार अलेखे ब्रह्मांड दिखाई देता है। परंतु जीन खीन आंख खोलिए, जिस क्षण में आंख खोल करके जागृत में हम उठ जाते हैं तब कछु ना देखे, तब सपना का रंग सपना का रूप कुछ नहीं दिखाई देता है, सपना मिट जाता है। ठीक इसी तरह तारतम रूपी रस को हृदय अंतस्करण में सिंचन करके परमधाम का सत सुख हृदय में अनुभव होने लगते हैं जब, तब ये मायावी संसार का जहर का कुछ स्थान नहीं रहता है, वो अपने आप दूर होकर के चला जाएगा। फिर आगे कहते हैं, यही रस तारतम का चढ़िया जहर उतारे, निर्विशेष काया करे जीव जागे करारे। ये तारतम्य रूपी रस ही हृदय अंतस्करण में चढ़ा हुआ जहर को, मायावी विष को उतार देते हैं और निर्विशेष काया करे, काया यानी कि यह देह को, अंतस्करण को, हृदय को बिल्कुल निर्विकार, निर्मल, पवित्र, शुद्ध बनाते हैं। जीव जागे करारे, जैसे ही ये मायावी जहर हृदय अंतस्करण से दूर हो जाता है, शरीर, संपूर्ण अंग, इंद्रिय, अंतस्करण सब जब निर्विकारमय हो जाता है, जीव जागे करारे, तुरंत आनंद के साथ में जीवात्मा जागृत हो जाती है। जागे सुख अनेक है। मायावी जहर को उतार करके जब आत्मा जागृत हो जाती है ना, आत्मा जागृत होने के बाद तो ये जागने का सुख तो अनेकों प्रकार का सुख आत्मा अनुभव करेंगे। इत ही अलेखे। परमधाम में जाने के बाद तो वो परमधाम जागृत भूमि में अलेखे सुख है ही, परंतु तारतम के माध्यम से मायावी जहर को उतार करके आत्मा को जागृत करा करके इत यानी कि यहाँ खेल के बीच में ही अलेखे अपरंपार जो लिखने में नहीं आने वाले ये शाश्वत सुख, अखंड सुख को अनुभव कराएंगे। वतन सुख लीजिए जीवन नैनो भी देखे। परमधाम का सुख यहाँ संसार में बैठे बैठे जागने के रास में रह करके ही आत्मा अनुभव करेगी तारतम के द्वारा।
जीव नयनों भी देखे, अंतर दृष्टि, अंतर आत्मा के द्वारा वो परमधाम का सुख का साक्षात्कार भी करेंगे, दर्शन भी करेंगे, अनुभव भी करेंगे। ये तारतम के माध्यम से आत्मा को ये स्थिति में पहुंचाया है। सुख बड़े तारतम के क्यों जाहिर कीजिए, वाणी मायने देख के जीव जगाए लीजिए। तारतम का प्रकाश, तारतम का सुख जो है ना, ये तो अपरंपार है, बहुत बड़ा, बहुत महत्वपूर्ण है। क्यों जाहिर कीजिए? ये तारतम के प्रकाश को, तारतम के द्वारा प्राप्त किया हुआ सुख को किस तरह से, किस शब्द के माध्यम से, किस जुबान के द्वारा जाहिर करें? वाणी मायने देख के, ये शब्द की गूढ़ रहस्य को समझ करके, चिंतन करके जीव जगाए लीजिए, अपने अंतर आत्मा को जगाइए, अंतर आत्मा को ये सुख का अनुभव कराइए। तारतम का प्रकाश आत्मा को जागृत कराने के लिए प्रकाशित हुआ है। इसके गूढ़ रहस्य को समझ करके आत्मा को जागृत कराओ। महामती प्राणीनाथ जी सबको इस तरह से निर्देशन दे रहे हैं। ये वचन साथ के कारणे मैं तो बाहिर पाड़े, दरवाजे बेहद के अनेक उगाड़े। ये वचन यानी कि ये बेहद का वचन, तारतम वचन साथ के कारण, सुंदर साथ के वास्ते मैं तो बाहर पाड़े में बाहर प्रकट कर रहा हूं, सबके समक्ष में जाहिर कर रहा हूं। सब आत्मा इस वचन के द्वारा अपनी आत्मा को जागृत करा सके, उसके लिए मैं ये वाणी को जाहिर कर रहा हूं। और ये तारतम के प्रकाश, तारतम वाणी के माध्यम से ही दरवाजे बेहद के अनेक उगाड़े, बेहद का दरवाजा अनेक प्रकार से ये सारे दरवाजों को उगाड़ रहे हैं, खोल रहे हैं। आज तक बिना तारतम बहुतों ने बहुत प्रयास किया बेहद की दरवाजा खोलने के लिए, परंतु हर किसी के लिए ये असंभव हुआ। कहाँ किल्ली कुलफ कल गत, ताला कहाँ है, कुंजी कहाँ है, उसका खोलने का अक्ल बुद्धि कहाँ है, ये कुछ पता नहीं चला। धामधनी की कृपा के द्वारा शास्त्र रूपी ताला को तारतम ज्ञान रूपी चाबी के माध्यम से जागृत बुद्धि रूपी अक्ल के द्वारा खोल करके वो परमधाम का सुख को जाहिर कर रहे हैं। इसलिए ये बेहद का दरवाजा, परमधाम का दरवाजा अनेक प्रकार से तारतम के द्वारा उगाड़ रहे हैं, खोल रहे हैं। दरवाजे बेहद के अनेक उगाड़े।
आधे अक्षर का पाँव लुगा कबो ना बाहर, श्री धाम थे ल्याए धनी तो हो जाहिर। सृष्टि के शुरू से लेकर के अब तक ये बेहद वाणी के शब्दों के विषय में एक शब्द का एक अक्षर, वो एक अक्षर का भी आधा अक्षर भी आज तक ये संसार के बीच में कभी जाहिर नहीं हुआ था। आधे अक्षर का पाँव लुगा, लुगा यानी कि शब्द, वो शब्द का एक अक्षर, एक अक्षर का भी आधा का भी एक पाँव भर का शब्द अथवा अक्षर भी कबो ना बाहर, कभी इस तरह से ये बाहर प्रकट नहीं हुआ था। श्री धाम थे ल्याए धनी, ये बेहद वाणी तारतम का रस धाम धनी ने ये खेल के बीच में जाहिर किया, प्रकट किया, तो हुए जाहिरा। तब जाकर के धाम धनी की कृपा के द्वारा ही ये तारतम का रस परमधाम की वाणी बेहद वाणी के माध्यम से जाहिर हो रही है। इसीलिए ये वाणी को चिंतन करके, ये वाणी को हृदयंगम करके, ये वाणी को हृदय अंतस्करण में सिंचन करके, मायावी जहर को उतार करके परमधाम का शाश्वत सुख, अखंड सुख को अनुभव करना है। और यहाँ खेल में बैठे बैठे परमधाम का सुख का अनुभव करके फिर जब ये खेल पूरी होगी तब परमधाम में जाकर के श्री राज्य के साथ में हास विलास करनी है। इसके लिए ये जागनी की रास में तारतम्य का प्रकाश प्रकाशित हो रही है। इस तरह से महामती प्रणीनाथ जी परमधाम की लीला, ब्रजरास की लीला और जागन के ब्रह्मांड में भी दो लीला, जागन की ब्रज और जागन की रास लीला। उसमें विशेष करके जागनी रास महामती प्रणीनाथ जी के समय में तारतम्य वाणी किस तरह से प्रकाशित हो रहा है और सबके हृदय अंतस्करण की मायावी जहर को उतार करके परमधाम का अखंड सुख को किस तरह से अनुभव करा रहे हैं, ये वाणी के माध्यम से हमें हृदय अंतस्करण में वो परमधाम का प्रेम को प्रकट करके जागने का सुख का अनुभव करना होगा। इस भाव से प्रणीनाथ जी हमें समझा रहे हैं। तो आज की वाणी चर्चा का समय पूरा हुआ। तो आज के इस बैठक में हमने चौपाई नंबर 126 से लेकर चौपाई नंबर 146 तक के सारांश भाव के ऊपर चिंतन किया। फिर 147 से अगले बैठक में हम चिंतन करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ चौपाई को दोहराते हुए वाणी चर्चा को विश्राम देंगे। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे के। आधे अक्षर का पाँव लुगा,
आधे अक्षर का पाँव लुगा,
कबो ना बाहेर।
कबो बाहिर।
श्री धाम थे ल्याए धनी।
श्री धाम थे लाए धनी।
तो हुए जाहेर।
तो हुए जाहिर।
तो हुए जाहेर।
तो हुए जाहिर।
बोलो श्री कृष्ण कन्हैया लाल के, सतगुरु महाराज के, श्री प्राणनाथ प्यारे के, महारानी बाईजुराज के, तीनों पुरी धाम के, समस्त सुंदर साथ के। प्रणाम।